Hello and welcome to hope tushant yadav. I hope you are in best of your health and spirit. Let's start today's session on Economic Survey 2021-22. इसको मैं एग्जांपल समझाऊंगा, अब बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मैंने आपको ऐसी ऐसी चीज़ें समझानी है, ऐसे एग्जांपल समझाने हैं, आपको बड़ा मजा आने वाला है इस चीज़ में और आपको लगेगा कि यार ये दो अप्रोच की जो बात कर रहे थे कहीं ना कहीं हम डेली लाइफ में फॉलो करते हैं। That's why I always say economy is all about feeling. आपके अगल बगल हर जगह वो चीज़ है जो आप जिंदगी में कर रहे हो, जो चीज़ आप फॉलो कर रहे हो, वही चीज़ आपको Economic Survey बता रहा है। Because economy आपकी लाइफ से हटके नहीं हो सकती भाई, आपकी लाइफ से कनेक्टेड है वो चीज़। थीम है इस बार का पॉलिसी मेकिंग अंडर अनसर्टेनिटी। चलिए हम समझ जाएंगे थीम क्या है, बाद में समझ लेंगे। पहले का थीम क्या था दो हज़ार बीस इक्कीस का, लाइफ्स एंड लाइवलीहुड, यानी वहां पर कोविड आ गया था, उस समय हम ये बात कर रहे थे कि लाइफ को सेव करें या लाइवलीहुड को सेव करें, यानी हमारे लिए जीवन ज़्यादा जरूरी है या लोगों के लिए जो जीवन देता है वो ज़्यादा जरूरी है, पैसा ज़्यादा जरूरी है। तो लाइफ्स एंड लाइवलीहुड के बीच में डिबेट था पिछली बार, वो जायज़ डिबेट था, कोविड नाइन्टीन ने हमें हिट किया था। अब हमें दो वेव हिट कर चुकी है, तीसरी वेव भी हिट कर चुकी है, उसके बाद ये Economic Survey बन रहा है। अब ये Economic Survey क्या बोलना चाहता है वो समझना हमें। तो दो अप्रोच की बात करते हैं यहाँ पर, waterfall approach and barbell strategy. अब Barbell Strategy में आपसे agile approach के बारे में बात करेंगे एंड सेफ्टी नेट के बारे में बात करेंगे, ये सब बातें करने वाले हैं। तो इन सब बातें करने से पहले मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहता हूं कि waterfall approach और Barbell Strategy है क्या। और इसको बड़ा एग्जाम्पल से समझने के लिए मैंने क्रिकेट का एग्जाम्पल लिया है आपके लिए, क्योंकि क्रिकेट आप सबका फेवरेट है, तो क्रिकेट का एग्जाम्पल बड़ा सूट करेगा आप पर। तो क्रिकेट का एग्जाम्पल ऐसा है कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच है, टू फेवरेट कंट्रीज, और पाकिस्तान को हम हमेशा हराना चाहते हैं, और पाकिस्तान को लास्ट बॉल पर 4 रन की रिक्वायरमेंट है। अब समझिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है, समझने की कोशिश कीजिएगा। एक बॉल पर 4 रन चाहिए और ये पाकिस्तान के बैट्समैन खेल रहे हैं मस्त बैटिंग, आप देख रहे हैं एकदम लय में हैं, और हमारे ये बॉलर बॉल कर रहे हैं। इनको चाहिए एक बॉल पे 4 रन और हमारी पूरी फील्डिंग सजी हुई है, एकदम मैदान जो है एकदम भरा हुआ है, शोर मच रहा है और पूरा क्राउड जो है पागल हो रहा है और सबकी हार्ट बीट जो है बढ़ गई है बहुत तेजी से। मैं कमेंटेटर बन गया थोड़ी देर के लिए, अलग बात है, लेकिन समझने की बात है कि एक बॉल पर 4 रन चाहिए और हमारा जो प्लेयर इधर जो तैनात है इसका नाम है जड्डू, जडेजा, जडेजा साहब यहाँ पर हैं, जड्डू यहाँ पर तैनात है, एकदम हमारे बेस्ट फील्डर हैं इंडिया टीम के। तो जड्डू यहाँ पर मौजूद हैं और इस बैट्समैन ने क्या किया, बॉल आई और घुमाकर तेजी से मारा इस तरफ से, ऐसे जंप की, ऐसे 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 करके ये बाउंड्री की तरफ ऐसे जाएगी। दिख रहा है आपको? अब समझने की बात यह है, ठीक है अब दिख जाएगा, समझने की बात यह है कि जड्डू एक कैलकुलेशन करेगा। जब इसके बैट से बॉल निकलेगी तो जड्डू ने एक कैलकुलेशन किया, जड्डू ने अपनी दोनों आंखों से इस तरफ देखा और देखा कि बॉल इस तरफ मारी है और इतनी स्पीड से मारी, इतनी तेज मारी है, तो और जब बॉल को इतना टाइम लगेगा इसको ट्रैवल करने में और बॉल यहां पर आकर मैं यहां पर बॉल को पकड़ लूंगा, तो मैं इतनी तेजी से दौड़ूंगा कि मेरा कनेक्शन और बॉल के आने का टाइम दोनों का टाइम बराबर होगा, तो मैं यहां पर बॉल को पकड़ लूंगा और पाकिस्तान को हरा दूंगा। ऐसा हमारा प्लान है। तो जडेजा ने क्या किया, जडेजा ने यहां पर देखा और डेटा को एब्जॉर्ब किया कि डेटा क्या है, डेटा क्या बोलता है, कितनी स्पीड से बॉल आ रही है, इस डायरेक्शन में बॉल आ रही है। तो जड्डू ने क्या किया, उस डेटा के अकॉर्डिंग अपने माइंड को सेट किया कि इस तरफ भागना है, इतनी तेजी से भागना है तो मैं यहां पर बॉल को कैच कर लूंगा। मैं इस चीज को इस तरह से बता रहा हूं क्योंकि रैशनल है इसके पीछे। तो जडेजा साहब ने ऐसा किया, एक पहले डेटा लिया और डेटा लेने के बाद आंख बंद करके इधर दौड़ने लगा और उसका प्रिडिक्शन अगर एकदम सही है तो बॉल यहां पर पकड़ लेगा और हम जीत जाएंगे। This approach, approach is called waterfall approach. क्यों कहते हैं मैं समझाऊंगा अभी। इसे कहते हैं waterfall approach. वाटरफॉल का अप्रोच का मतलब है कि देखिए यहां पर वाटरफॉल हो रहा है, एक बार चीज आपने डेटा ले लिया अपनी आंखों से, आपने डेटा को एनालाइज कर लिया, आपने प्रिडिक्शन बना लिया कि हाँ वहां पर ऐसी चीज होगी, आप सर्टेन इस चीज के लिए कि हाँ ऐसी चीज होने वाली है, तो आपने उसी तरह से अपनी पॉलिसी बनाई और उस पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया। तो वाटरफॉल का मतलब क्या है कि एक बार पानी गिरना शुरू हो गया, आप इसको चेंज नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पर बलर ऐसे ऊपर करके ये नहीं कि चलो वाटर तुम्हें ऊपर ले चले, नहीं, अब एक बार नीचे जाएगा तो जाएगा ही। यानी वाटरफॉल का मतलब होता है कि एक बार डेटा कैप्चर कर लिया, पॉलिसी बना ली, तो अब उसको इंप्लीमेंट करना ही करना है, वो इंप्लीमेंट होगी। अब इससे कैसे डिफरेंट है, जब डिफरेंस समझ में आ जाएगा तो वाटरफॉल और अच्छे समझ में आ जाएगा। अब एक चीज अगर मैं आपको एक सर्कमस्टांस बताऊं, इस क्रिकेट फील्ड में एक ऐसी चीज हो सकती है कि जडेजा साहब ने जो एनालाइज किया था कि ऐसे बॉल आएगी मैं यहां पर पकड़ लूंगा, हो सकता है कि ऐसा ना हो, यहां पर गड्ढा है, यहां पर गड्ढा है और गड्ढे होने की वजह से बॉल जब यहां पर पड़ी तो ऐसे हो गई, इधर टिल्ट हो गई। आप समझिएगा, दूसरा फिगर देखिए, दूसरा फिगर है तो मैंने आपके लिए बनाया है कि ये देखिए ऐसे करके यहां पर बॉल ऐसे टिल्ट हो गई। अब जड्डू साहब ने तो पहले ही एब्जॉर्ब कर लिया, ऑब्जर्व कर लिया था कि बॉल यहां पर आएगी और मैं यहां पर पकड़ लूंगा, तो वो भागते हुए भागते हुए ऐसे आ रहे थे और बॉल यहां पर चली गई। अब जडेजा साहब ने अपनी आंख तो खोली नहीं, क्योंकि पहले से ही डेटा एनालाइज करके वो बड़ा कॉन्फिडेंट थे कि बॉल यहीं पर आएगी, आंख बंद करके लगातार दौड़ रहे थे विदाउट बॉल को देखे, तो उनको लगा बॉल यहां पर आएगी, पर बॉल वहां पर कभी पहुंची ही नहीं। बॉल ने अपना डायरेक्शन डिफ्लेक्ट किया अपने आप को और बॉल इधर चली गई और ये हुआ चौका और पाकिस्तान जीत गया। तो waterfall approach में प्रॉब्लम क्या है, आपने एक बार डेटा लिया, उसके बाद आपने देखा नहीं, अपने पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया, उसके बाद बॉल का क्या हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, आपको तो यहां पहुंचने से मतलब है, यहां पहुंचने से मतलब है। लेकिन अगर आप थोड़े से तेज होंगे, रियल लाइफ की बात करेंगे तो रियल लाइफ में जड्डू ऐसा नहीं कर रहा होगा। जड्डू क्या करेगा, वो यहां पर आएगा और देखेगा बॉल डिफ्लेक्ट हो गई है, तो थोड़ा सा अगर आगे भी चला जाएगा तो तुरंत एकदम स्लिप मारेगा और फिर पीछे बैकवर्ड करके जाएगा और यहां पर बॉल कैच कर लेगा, बॉल को पकड़ लेगा। दैट मीन्स कि जडेजा ने इस समय क्या किया, अपनी अप्रोच को तुरंत चेंज किया। कैसे? उसने रियल टाइम डेटा लेता रहा, जरूर बॉल पर पूरी नजर रखी कि किस तरह से बॉल आ रही आ रही आ रही आ रही, और पूरा रियल टाइम डेटा कैप्चर करता रहा अपनी आंखों से। और अपनी आंखों से रियल टाइम डेटा कैप्चर करने के बाद वो अपने अपने डिसीजन को मोल्ड करता रहा। जैसे ही आगे गया उसको लगा बॉल पीछे चली गई, उसने तुरंत अपना डिसीजन चेंज किया और पीछे जाकर बॉल को पकड़ लिया। This approach is called agile approach.
agile approach में क्या होता है, हम डेटा के बिहाफ पर पहले एक प्रिडिक्शन तो करते हैं कि यहां पर बॉल आएगी, उसके बाद हम पॉलिसी बनाते हैं और पॉलिसी बनाने के बाद उसको इंप्लीमेंट करते हैं। इंप्लीमेंट करने के बाद साथ में हम फीडबैक भी लेते रहते हैं, यानी रियल टाइम डेटा कैप्चर करते रहते हैं और रियल टाइम डेटा कैप्चर करने के बाद अपनी पॉलिसी को एडजस्ट करते रहते हैं और एडजस्ट करने के बाद हम अपनी पॉलिसी को फिर से इंप्लीमेंट करते हैं, फिर फीडबैक लेते हैं, फिर इंप्लीमेंट करते हैं। तो जड्डू ने जो सेकंड केस में किया, this approach is called agile approach. आपको वाटरफॉल और agile approach के बीच में अंतर समझ आया या नहीं समझ में आया? अगर मैं आपको बताऊं कि अंतर क्या है तो समझिए इस चीज को। इन waterfall approach गवर्नमेंट के पास पहले से जो डेटा होता है, वो जो डेटा इकट्ठा करती है, तो गवर्नमेंट डेटा कलेक्ट करके उस डेटा के हिसाब से अपने जो डिसीजन है उसको क्या करती है, अपनी पॉलिसी को वो बना लेती है। पॉलिसी बनाने के बाद वो पॉलिसी को इंप्लीमेंट करती है और वो ये नहीं सोचती है कि कहीं ना कहीं अगर डेटा चेंज हो जाए, चीजें चेंज हो जाएं, सर्कमस्टांसेस चेंज हो जाएं, तो अपनी पॉलिसी को चेंज करना है। This method is called waterfall approach, क्योंकि एक बार वाटर ने नीचे गिरना शुरू कर दिया तो फिर गिरना ही है, इंप्लीमेंट करना ही है पॉलिसी, रियल टाइम फीडबैक से कोई मतलब नहीं है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी मेकिंग जो है ये waterfall approach. अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं ये waterfall approach कब काम आएगी? जब, जब ग्राउंड अच्छा होगा, ग्राउंड में गड्ढे नहीं होंगे, that means कि जब सर्टेन टाइम होगा, जब टाइम सर्टेन होगा तब आपको पता होगा कि डेटा के हिसाब से हाँ ये ऐसा ही होना चाहिए और 99% चांसेस है कि ऐसा ही होगा, क्योंकि टाइम सर्टेन है। सर्टेन टाइम में दिक्कत नहीं है, सर्टेन टाइम में waterfall approach ठीक है, लेकिन जब टाइम अनसर्टेन होता है, हमें पता नहीं होता है कि कब कौन सी चीज हो जाए, then comes this agile approach. Agile approach में क्या करता है, government policy making under uncertain conditions. Uncertain time में जब गवर्नमेंट पॉलिसी बनाता है तो क्या करता है, वो डेटा कलेक्ट करता है, पॉलिसी बनाता है, पॉलिसी इंप्लीमेंट करता है, लेकिन वो डेटा लेना बंद नहीं करता है, वो फीडबैक लेता रहता है, रियल टाइम डेटा कैप्चर करता रहता है और रियल टाइम डेटा कैप्चर करने के बाद अपनी पॉलिसी को एडजस्ट करता रहता है, एडजस्ट करने के बाद फिर से पॉलिसी को इंप्लीमेंट करता है, फिर फीडबैक लेता है, फिर इंप्लीमेंट करता है। इस तरह से पूरा वर्क होता है। इसे हम बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं agile approach. Agile approach समझ में आई? वाटरफॉल। अब आप सोचो, आप जीवन में यही करते हो, आप अपनी आंखें कभी नहीं बंद करते हो सर, आप हमेशा सर्कमस्टांसेस के हिसाब से डिसीजन अपने मोल्ड करते रहते हो, आप कभी रिजिड नहीं होते। Waterfall method is a rigid way, एक बहुत रिजिड है कि हाँ बना लिया है, हम पैट्रियार्कल हैं तो पैट्रियार्कल हैं, लड़कियां घर से बाहर नहीं निकलेंगी तो मतलब नहीं निकलेंगी, जमीन आसमान फट जाए, कुछ भी हो जाए, लड़कियां छोटे कपड़े में बाहर नहीं जा सकती हैं, 12 बजे क्लब नहीं जा सकती हैं, नहीं जा सकती हैं, रिजिड।
अब फ्लेक्सिबल होना चाहिए आपको, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, क्योंकि रिजिडिटी कभी काम नहीं आ सकती। आप फ्लेक्सिबल होंगे अपने अप्रोच में। अगर सर्कमस्टांसेस चेंज हुआ तो आप अगर स्मार्ट इंसान हैं तो आप तुरंत अपने आप को मोल्ड कर लेते हैं। अगर कोई बहुत हट्टा खट्टा इंसान ना हो, कोई कमजोर इंसान आपके सामने आ जाए और वो बदतमीजी करे आपसे, तो आप लड़ने के लिए तुरंत तैयार हो जाते हो कि इसकी तो ऐसी ही तैसी, मैं तो इसको दो लाफा मार दूंगा तुरंत। लेकिन अगर आपके उसके, उसके बाद अगर उसके साथ उसके कोई दोस्त, चार दोस्त आ गए तो आपका बिहेवियर तुरंत चेंज हो जाता है कि अभी नहीं, सही टाइम है, मैं अकेला हूं, चार लोग उधर भी हैं। तो इसे बोलते हैं स्मार्ट वर्क। उस समय अकड़ नहीं दिखानी चाहिए, चार लोग हैं तो कट लेना चाहिए। समझ गए? This is called agile approach. तो अभी आपने agile approach समझी, अभी आपने Barbell Strategy नहीं समझी, बारबल नहीं समझा, अभी आपने agile approach समझा। I hope कि आपने इन दो चीजों से agile approach और waterfall approach समझ ली, ये दोनों चीज समझ ली। यस और नो, इतना क्लियर है? सब लोग यस बोल दो एक बार, सब लोग यस बोल दो तो हम आगे चलें, मजा आएगा आप लोगों के साथ। चलिए एक बार थम्स अप दीजिए, आगे चलेंगे हम। लेकिन Barbell Strategy में agile approach नहीं होता सिर्फ, उसमें एक सेफ्टी नेट्स भी होता है। अब इसको मैं फिर से एग्जांपल समझाने की कोशिश करता हूं, यही सेम एग्जांपल है हमारा। इस एग्जांपल को देखिए और मैं आपसे ये पूछने वाला हूं कि जडेजा साहब ने क्या किया, ये गड्ढा जो है उसने पहले से आंकलन किया था कि हाँ ठीक है मैं बॉल को देखता रहूंगा और अपनी पॉलिसी को मोल्ड करता रहूंगा। This is a risk taking behaviour. यहां पर रिस्क इन्वॉल्व है, यहां पर बॉल इस गड्ढे पे पड़ के इधर पलटेगी, इधर पलटेगी या सीधे आएगी, नहीं पता भाई, हमें नहीं पता किस तरफ बॉल जाएगी, अनसर्टेन टाइम से we don't know कि बॉल कहां जाएगी, पर इंडिया को जीतना है, इंडिया को जीतना है। तो जड्डू ने क्या किया, agile approach को फॉलो करते हुए रिस्क तो सोचना चाहा कि मुझे लगा, लग रहा है कि जब ये चेंज हो जाएगी तो मैं आगे क्यों जाऊंगा, मैं यहीं तक दौड़ने की कोशिश करूंगा और मुझे लग रहा है गड्ढा यहां पर है तो बॉल गड्ढे में पड़ेगी, I am taking the risk, मुझे रिस्क लग रहा है ऐसा कि ये बॉल यहां पर टिल्ट करके मेरे पास आएगी। ये रिस्क लिया जड्डू साहब ने, उन्होंने प्रिडिक्ट किया अपनी पॉलिसी को, यहां पर, यहां पर ऐसे बॉल आ रही थी, उन्होंने अपनी पॉलिसी को चेंज किया, एडजस्ट किया और एक रिस्क लेने की कोशिश की कि मुझे लगता है कि ये बॉल इस गड्ढे से टकराकर मेरे पास इधर आएगी और मैं यहीं तक दौड़ूंगा और मैं पकड़ लूंगा इसको। तो जड्डू ने एक प्रिडिक्शन किया, लेकिन ये प्रिडिक्शन अनसर्टेन टाइम्स में है, ये प्रिडिक्शन चेंज हो सकता है, ये गलत हो सकता है। तो जड्डू ने जब वो यहां से दौड़ रहा था ऐसे, तो इधर वाले किसी को भी, आप किसी को प्लेयर को मान लो, सुरेश रैना को मान लो, उसको चला, रैना ओए रैना दौड़ते हुए आ, इधर पहुंच जाइयो तू, तू इधर पहुंच जाइयो। क्यों? क्योंकि ऐसा हो सकता है कि इधर ना आए तो कम से कम इधर आए तो तू कम से कम पकड़ लियो। यानी ये क्या कह रहा है जड्डू, जड्डू कह रहा है कि एक सेफ्टी नेट ले लेते हैं भाई, हो सकता है कि ना हो टिल्ट, ना हो टिल्ट तो भैया चौवा तो चला जाएगा, चौका हो जाएगा, हम हार जाएंगे। तो उसने रैना को बोला रैना तू पहुंच जाइयो इधर से, यानी एक सेफ्टी होनी चाहिए हमारे पास, एक, एक बैकअप होना चाहिए। तो आपने कभी देखा होगा मैच में वो जब छक्का मारते हैं तो वो एक बॉल को पकड़ता है, फिर वो बाउंड्री में एकदम होता है तो उसको उछाल देता है, फिर वो दूसरे को फेंक देता है, वो दूसरा वाला कैच कर लेता है। वो सेफ्टी के लिए वो दूसरा वाला बंदा वहां पर होता है। That is called safety net. हमें ये प्रॉब्लम को टैकल करना है किसी भी तरह से। तो हमने क्या किया, एक रिस्क तो लिया, agile approach में, क्योंकि हम बार बार अपनी पॉलिसी को एडजस्ट करके एक रिस्क तो ले रहे हैं कि हाँ हो सकता है ऐसा हो, लेकिन साथ साथ में हमने सेफ्टी नेट भी यूज किया। सेफ्टी में एक बंदा वहां पर लगाया जरूर कि तू दौड़ के आइयो, तुम यहां पर पहुंच जाइयो, समझे? तो अब यहां पर ये हो गई पूरी हमारी Barbell Strategy. तो ये क्या मैंने थीम बोला आपको, पॉलिसी मेकिंग अंडर अनसर्टेनिटी। क्यों अनसर्टेनिटी? क्योंकि भैया अनसर्टेन टाइम से कोविड की दो वेव्स हिट कर चुकी हैं, तीसरी भी हिट कर चुकी है, तो अनसर्टेन टाइम्स में हम पॉलिसी कैसे बनाएं? तो गवर्नमेंट का बड़ा ये सोचने वाली चीज है कि वो किस तरह से पॉलिसी फ्रेम करे ताकि सही पॉलिसी इंप्लीमेंट कर सके। और अगर ये पॉलिसी हमें waterfall approach से चलते तो हम कहीं ना कहीं अभी तक बहुत खराब हो चुके थे। मैं इसका एग्जांपल दूंगा अभी आपको कि हम किस तरह से बहुत ज़्यादा हमारा कंडीशन खराब होता। तो गवर्नमेंट ने waterfall approach की जगह Barbell Strategy तैयार की। Barbell Strategy में गवर्नमेंट ने बोला कि हम agile approach लेंगे, यानी हम अपने पॉलिसी को हमेशा एडजस्ट करते रहेंगे बेस्ड ऑन 80 हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर्स। तो 80 हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर्स को यूज करेंगे, यानी उनसे हम रियल टाइम डेटा ले, लेते रहेंगे और अपनी पॉलिसी को एडजस्ट करते रहेंगे, देखते रहेंगे कि इकोनॉमी में क्या-क्या हो रहा है, उसके हिसाब से अपनी पॉलिसी को एडजस्ट करते रहेंगे। This is called agile approach. लेकिन साथ में गवर्नमेंट ने यह भी बोला कि यहां पर हम रिस्क ले रहे हैं सर, ये जो बार बार पॉलिसी को हम चेंज कर रहे हैं इसकी वजह से हम रिस्क भी ले रहे हैं, और रिस्क ले रहे हैं तो हमारे देश में केवल हम ही नहीं हैं, एक ऐसा भी सेक्शन है जिसे हम वल्नरेबल सेक्शन कहते हैं, विमेन हैं, चिल्ड्रन हैं, ओल्ड एज पीपल हैं, जिनके पास खाने के लिए खाना नहीं है। हमारा 21% पॉपुलेशन पॉवर्टी में है, तो उसकी वजह से क्या उन पॉवर्टी वालों को बचाओगे नहीं तुम? किसी के पास रोजगार नहीं है तो उनको खाने के लिए कुछ दोगे नहीं? तो सेफ्टी नेट्स भी होने चाहिए साथ में, यानी हम एमएसएमई को क्रेडिट दें, गरीबों को खाना दें, विमेन को शेल्टर दें, लोगों के लिए घर दें, ये सब भी तो काम करने पड़ेंगे। तो क्या सिर्फ agile approach से काम चलेगा? बिल्कुल नहीं, साथ में सेफ्टी नेट्स होने चाहिए। और why this is called barbell strategy? क्योंकि इसके बारबल की तरह दो वेट हैं यहां पर, एक है agile approach एंड दूसरा इज सेफ्टी नेट। तो बच्चे मुझसे कह रहे थे कि सर ये दोनों अप्रोच मुझे समझा देना। मैंने कहा कि बिल्कुल समझाएंगे, पूरा समझाएंगे आपको अप्रोच। आई होप कि आपने एग्जाम्पल के थ्रू ये अप्रोच समझ ली और ये थीम समझ लिया कि थीम ऐसा क्यों है, पॉलिसी मेकिंग अंडर अनसर्टेनिटी अनसर्टेनिटी क्यों है और क्यों हमने Barbell Strategy फॉलो की है। इतना क्लियर है आपको, ये दोनों अप्रोच समझ में आ गई हैं, बहुत अच्छी बात है। अब देखिए, अब इसको हम इंप्लीमेंट कैसे कर रहे हैं। कोविड नाइनटीन में क्या हुआ, दो चीजें हुई। कोविड नाइनटीन हेल्थ क्राइसिस तो थी ही थी, साथ में वो इकोनॉमिक क्राइसिस भी थी। ये बताने की जरूरत मुझे है नहीं कि इकोनॉमिक क्राइसिस कैसे थी। हमको इस क्राइसिस की वजह से दोहरी मार पड़ी, एक डिमांड साइड से भी पड़ी और सप्लाई साइड से भी पड़ी। सप्लाई साइड से क्यों? क्योंकि पूरी तरह से लॉकडाउन लग गया था, स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन लगा दिए गए थे, सप्लाई चेन पूरा ब्लॉक हो गया था, पूरे वर्ल्ड का सप्लाई चेन एकदम ब्लॉक हो गया था। उसकी वजह से क्या हुआ, सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन की वजह से सप्लाई नहीं थी चीजों की, और सप्लाई नहीं थी और डिमांड भी नहीं थी, क्योंकि लोगों के पास काम नहीं था, रोजगार नहीं था, उनके पास हाथ में पैसे नहीं थे, वो डिमांड नहीं कर सकते थे, तो डिमांड भी डिस्टर्ब हुई, सप्लाई भी डिस्टर्ब हुई, तो इकोनॉमिक क्राइसिस भी थी। याद कीजिए जीडीपी हमारी seven point minus seven point seven percent से श्रिंक हो गई थी, 134 लाख करोड़ की जीडीपी थी हमारे पास।
तो इससे हुआ क्या सर, हेल्थ क्राइसिस तो थी, बहुत लोगों ने अपनी जान तो गंवाई, साथ में इकोनॉमिक क्राइसिस भी थी। तो यहाँ पर इकोनॉमिक क्राइसिस और कोविड ने तीन बार हमें हिट किया, हम वन में हिट किया, देन सेकंड में हिट किया, कोविड टू, कोविड जब हमने तो दूसरी बार हमने हिट, हमें हिट किया डेल्टा वेरिएंट ने, तो बहुत ढेर सारी लाइफ्स गई। पहले वाले में तो हमने स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन लगाकर हमने लाइफ्स को बहुत प्रायोरिटी दी और लाइवलीहुड को कहीं ना कहीं हमने थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश की। तो हमने पहले ही वेव में लोगों को तो बचा लिया, लेकिन दूसरी वेव में हम लोगों को बचा नहीं पाए। वो बहुत ही ज़्यादा एक तो यू नो क्रूशियल वेव थी, बहुत ज़्यादा किलर थी वो वेव, और उसकी वजह से बहुत लोग मारे गए। साथ में हमने लाइवलीहुड को भी बचाने की कोशिश की कि लाइवलीहुड भी इंपैक्ट ना हो, और उसकी वजह से भी लाइवलीहुड हमारा उतना इंपैक्ट नहीं हुआ, पर लाइफ्स हमने बहुत खो दी सेकेंड वेव में। थर्ड वेव उतना घातक नहीं था। इतना क्लियर होना चाहिए आपके पास, इतनी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। तो मैं जो बोल रहा था आपको कि इसमें यही होगा अनसर्टेनिटी में कि टेक फीडबैक लेगी, रियल टाइम डेटा लेगी। तो गवर्नमेंट ने रियल टाइम डेटा कैसे लेगी, 80 हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर्स। तो वो कौन से होंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार पहले। ई वे बिल जनरेशन कैसा है, जीएसटी का कलेक्शन कैसा है, पावर कंजम्पशन कैसा है, इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन कैसा है, रिटेल मोबिलिटी कैसी है, यूपीआई एटीएम ट्रांजैक्शंस कैसे हैं। कुछ भी ग्राफ याद करना है, आंसर इस नो, बस देखते जाओ कौन कौन से हैं, लगभग लगभग कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, मैं बस आपको बता रहा हूं आपकी तसल्ली के लिए। फ्रीट एंड कार्गो ट्रैफिक हो गया, डोमेस्टिक ट्रैक्टर सेल हो गया, टू एंड थ्री व्हीकल सेल हो गया, MNREGA work generated and demand, fuel consumption कितने का है इकोनॉमी में, पैसेंजर व्हीकल सेल्स कितनी की हो रही है, रेलवे पैसेंजर अर्निंग कितनी की है, एयर एयर पैसेंजर ट्रैफिक कितने का है, क्रूड ऑयल प्राइसेस कैसे हैं, करेंसी इन सर्कुलेशन कितना है, मनी सप्लाई का क्या हाल है इकोनॉमी में, इक्विटी मार्केट्स कैसा काम कर रहा है, बॉन्ड यील्ड्स की यील्ड कितनी है, मंडी अराइवल्स कितना हो रहा है, रिटेल प्राइसेस क्या चल रहे हैं, एफडीआई एफपीआई का क्या फ्लो है, non oil imports and exports कितने हो रहे हैं, फॉरेन ट्रेड कैसा चल रहा है, बाल्टिक ड्राई इंडेक्स कैसा काम कर रहा है, net sale and purchase of dollar and exchange rate कैसा काम कर रहा है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कैसे हमारे पास हैं। These are the some factors. तो ये हैं हमारे पास कुछ इंडिकेटर्स। इन इंडिकेटर्स को हम यूज करके हम क्या करते हैं, रियल टाइम में डेटा को हम लेते हैं, देन पॉलिसी बनाते हैं, पॉलिसी को एडजस्ट करते हैं, फिर इंप्लीमेंट करते हैं। This approach is called barbell strategy. Barbell strategy. I hope कि मैंने थोड़ा सा टाइम लेकर आपको ये दोनों अप्रोच सिखाने की कोशिश की। आधे घंटे में आपने ये दोनों अप्रोच सीख ली कि Barbell Strategy है क्या, और साथ में आपने ये भी समझ लिया कि agile approach और सेफ्टी नेट्स हैं क्या। ठीक है, तो अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ पर दो चीज़ें और मैं अगर आपको बताने की कोशिश करूं, डिमांड साइड हमारा इंपैक्ट हुआ, तो अगर गवर्नमेंट ने अगर गवर्नमेंट ने वाटरफॉल मेथड अप्रोच किया होता, सुनिएगा इस चीज़ को, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि वाटरफॉल मेथड ठीक नहीं है। अगर वाटरफॉल मेथड अप्रोच लगाया होता गवर्नमेंट ने, तो कोविड की जब वे, वेव हिट की, तो जब हम माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट से हम गिर रहे थे, हमारी जीडीपी कोलैप्स हो रही थी, तो गवर्नमेंट ये असेसमेंट कर सकती थी क्योंकि लोगों के पास कोविड में जॉब नहीं है, उसकी वजह से उनके पास पैसे नहीं है, तो डिमांड कम हो रही है। तो गवर्नमेंट ये बोल सकती थी कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो इकोनॉमी में कम है, इसकी वजह से इकोनॉमी में जो जीडीपी है वो ग्रो नहीं हो रही है, वो जीडीपी कम हो रही है। अगर गवर्नमेंट ने डेटा के हिसाब से ये ये प्रिडिक्शन किया होता कि क्योंकि एग्रीगेट डिमांड की वजह से जीडीपी जो है वो कम हो रही है, तो गवर्नमेंट ने क्या देना शुरू किया होता, गवर्नमेंट डिमांड साइड को सही करना शुरू किया होता और गवर्नमेंट ने ढेर सारा लिक्विडिटी का इंजेक्शन करना शुरू किया होता। भाई गवर्नमेंट ना लिक्विडिटी का इंजेक्शन करेगी ना, डिमांड साइड अगर इंपैक्ट हो रहा है तो लोगों के हाथ में पैसे नहीं है तभी डिमांड नहीं कर पा रहे हैं, तो गवर्नमेंट क्या मेजर लेगी, क्या सोल्यूशन लेती कि लिक्विडिटी का इंजेक्शन किया जाए। तो गवर्नमेंट अगर लिक्विडिटी का इंजेक्शन करती तो सोचिए प्रॉब्लम क्या आती। प्रॉब्लम ये आती कि लिक्विडिटी के इंजेक्शन की वजह से डिमांड तो बहुत तेजी से बढ़ जाती और लेकिन सप्लाई नहीं थी, सप्लाई नहीं थी, और सप्लाई ना होने के कारण और डिमांड बहुत तेजी से बढ़ जाती पर सप्लाई ना होती तो इन्फ्लेशन बहुत तेजी से बढ़ जाता हमारा। तो अगर गवर्नमेंट ने waterfall approach किया होता, अपनी पॉलिसी को एडजस्ट नहीं किया होता बार बार देखकर, तो गवर्नमेंट ने चीजों को सही से परखा नहीं होता, परखा नहीं होता, उसकी वजह से अगर वो जो सिचुएशन चेंज हो रही थी उन सिचुएशन के साथ अगर अपने आप को अकोमोडेट नहीं किया होता तो डिमांड ज्यादा होने की, डिमांड कम होने की वजह से डिमांड को पुश किया होता, और डिमांड को पुश करने की वजह से इकोनॉमी में डिमांड तेजी से बढ़ती पर सप्लाई उतनी होती नहीं, क्योंकि सप्लाई साइड पूरा इंपैक्ट हो रहा था वहां पर। तो सप्लाई ना होने की वजह से, डिमांड ज्यादा होने की वजह से इन्फ्लेशन बहुत तेजी से बढ़ता, हम हाइपर इन्फ्लेशन जैसी सिचुएशन में पहुंच जाते। तो यहां पर, यहां पर गवर्नमेंट ने क्या बोला कि नहीं सर हमको सोचना चाहिए इन सब बारे में। तो गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं ये अप्रोच ठीक नहीं है। तो गवर्नमेंट ने पूरी चीजों को सही से एनालाइज किया और गवर्नमेंट ने कहा कि हम एग्रीगेट डिमांड जो इंपैक्ट हो रही है उस पर सोल्यूशन नहीं लेंगे, हम पहले एग्रीगेट सप्लाई पर सोल्यूशन लेंगे। गवर्नमेंट ने बोला कि हम एग्रीगेट सप्लाई कैसी है, हम डेटा कलेक्ट करेंगे कि इंडस्ट्रियल आउटपुट कितना है, इन्फ्लेशन कितना है, जीएसटी कलेक्शन कितना है, ये सब का डेटा कलेक्ट करेंगे कि जीएसटी कितना है तो हमें समझ में आ जाएगा कि सप्लाई कितनी हो रही है। इस तरह से पूरा डेटा जब हम कलेक्ट कर लेंगे तो हमें पता चलेगा कि एग्रीगेट जो सप्लाई है वो कम हो रही है। तो गवर्नमेंट क्या बोलेगी कि सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, सप्लाई चेन मेजर्स लेना चाहिए, सप्लाई को बढ़ाना चाहिए, उसके बाद अगर हम डिमांड को बढ़ाएंगे तो इन्फ्लेशन नहीं आएगा। रैशनल भी यही कहता है हमारा कि अगर सप्लाई चेन और डिमांड साइड दोनों इंपैक्ट है तो सप्लाई साइड को पहले पुश करना चाहिए, क्योंकि सप्लाई जब तक नहीं बढ़ाओगे, लोगों के हाथ में पैसा दे दोगे तो इन्फ्लेशन बहुत तेजी से बढ़ जाएगा। और यही सोचकर गवर्नमेंट ने क्या किया, I am sorry, गवर्नमेंट ने क्या किया, सप्लाई चेन पर ध्यान देना शुरू किया, सप्लाई चेन को मूव करना शुरू किया। ठीक है, तो इसलिए हम कोविड की सिचुएशन से सही ढंग से बाहर निकल पाए, क्योंकि गवर्नमेंट ने परिस्थितियों को सही से आकलन किया, अपनी पॉलिसी को बार-बार चेंज किया, 80 हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर का यूज करके हमने बार-बार पॉलिसी में एडजस्टमेंट किया और एडजस्टमेंट करने के बाद हमने पॉलिसी में, अ, फिर से पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया और हमने सही डायरेक्शन में काम किया। तो गवर्नमेंट ने Economic Survey में, Economic Survey में ये बताया है कि हमने ये करने की कोशिश की है। और साथ में बोला गवर्नमेंट ने कि ये सब करते समय हमें लग रहा है कि एक रिस्क तो इन्वॉल्व है भाई, ये सब जो हम कर रहे हैं इसमें रिस्क तो इन्वॉल्व है। अनसर्टेन टाइम्स में ऐसी पॉलिसी बना रहे हैं, बार बार हम चेंज कर रहे हैं, तो रिस्क तो इन्वॉल्व है, क्योंकि किसी को नहीं पता है कि कैसा क्या हो रहा है। देखिए जड्डू ने जब वो बॉल का डेटा एनालाइज किया था और रियल टाइम डेटा वो ट्रैक कर रहा था, तो प्रॉब्लम ये थी रियल टाइम डेटा ट्रैक करने में कि डेटा एक तो कलेक्ट करना बड़ा इंपॉर्टेंट मुश्किल काम है, इतना ढेर सारा डेटा है, कलेक्ट करना सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। कलेक्ट करने के बाद दूसरी प्रॉब्लम यह है कि हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते फ्यूचर क्या होगा। तो गवर्नमेंट के साथ भी यही प्रॉब्लम है कि रिस्क तो ले रहे हैं हम, लेकिन हम फ्यूचर प्रिडिक्ट तो नहीं कर सकते, एकदम प्रिसीजन से प्रिडिक्ट तो नहीं कर सकते। हाँ, डेटा कलेक्ट कर सकते हैं, डेटा कलेक्शन में भी पहले तो दिक्कत आएगी। जो हाई फ्रीक्वेंसी डेटा क्यों बोल रहे हैं हम कलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि बाकी डेटा तो हम कलेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, घर घर जाकर सर्वे तो कर नहीं रहे हो। जो डिजिटल कलेक्ट हो पाएगा, जो हाईली, अ, पूरा डिजिटली है वही कलेक्ट कर पाएंगे, जिनका फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है उन्हीं को कलेक्ट कर पाएंगे। That's why we have chosen 80 high frequency indicators for that. यानी हमारे पास पूरा डेटा आज भी नहीं है, हम पॉलिसी बना तो रहे हैं लेकिन 80 हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर्स को यूज करके बना रहे हैं, इसलिए हमारे पास पूरा कंप्लीट डेटा नहीं है और कभी कंप्लीट डेटा होगा भी नहीं। तो उसकी वजह से हम एक रिस्क तो ले रहे हैं, रिस्क तो हम ले रहे हैं, रिस्क है तो इश्क है, लेकिन आप अपने इश्क में ये मत भूल जाइएगा कि आपके पास एक वनरेबल सेक्शन भी है। इसको आपको क्या प्रोवाइड करना है, इसको आपको सेफ्टी नेट प्रोवाइड करना है। तो पॉपुलेशन को सेफ्टी नेट भी प्रोवाइड करना है, पॉपुलेशन को कैश ट्रांसफर भी करना है, फूड की सिक्योरिटी भी देनी है, एम्प्लॉयमेंट भी देना है, हाउसिंग भी करना है, स्किल भी देनी है, एमएसएमई को भी ऊपर रखना है। आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को भी इजी मॉनेटरी पॉलिसी रखेगा ताकि लोगों को डिमांड साइड से लोगों के हाथ में पैसा आ सके। इस तरह से हमें पूरा काम करना है। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने क्या बोला कि हमें Barbell Strategy की ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे पास agile approach तो होगी कि हम शॉर्ट टर्म में जो भी हम रिस्क ले रहे हैं वो रिस्क तो इन्वॉल्व है, हम चीज़ों को टैकल करने की कोशिश तो पूरी कर रहे हैं, पर साथ में हम अपनी पॉपुलेशन, जो हमारी पॉपुलेशन बहुत वनरेबल है, उनको हम पीछे छोड़कर उनको मरने के लिए छोड़ नहीं सकते हैं सर, उनको मरने के लिए हम छोड़ नहीं सकते हैं, उनके लिए भी कुछ करना पड़ेगा। This is called barbell strategy. Simply waterfall approach, पानी गिरा तो गिरेगा ही गिरेगा, उसमें कुछ कर नहीं सकते। Barbell Strategy में आपके पास agile approach है, एजिलिटी है कि आप तुरंत रियल इंडिकेटर्स को देखकर आप अपने आप को मूव को चेंज कर सकते हो। कभी आपने लॉन टेनिस का गेम देखा हो तो बॉल ऐसे आई तो उधर भाग के जाता है, फिर तुरंत आए तो उधर भाग के जाता है। जिसकी एजिलिटी बहुत अच्छी होती है वो पूरे लॉन में ऐसे ऐसे मूव कर लेता है। बैडमिंटन खेलते हो तो बैडमिंटन में भी क्या है, एजिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अ-, अभी आपको अभी शटल आगे मारनी पड़ी, पीछे मारनी पड़ी, तो तुरंत आपको मूव करके जाना पड़ता है। रियल टाइम डेटा कैप्चर किया, पीछे आ रही, तुरंत पीछे भाग कर गए। This is called agile approach. आपने तुरंत देखा, इनपुट लिया, तुरंत एडजस्ट किया, तुरंत उस पर वर्क किया। And you basically do not forget to have safety nets. आप सेफ्टी नेट कभी नहीं भूलते हो क्योंकि उसमें रिस्क इन्वॉल्व है।